धरती के बेहद करीब से गुजरेगा 60 मंजिला एस्टेरॉयड, कक्षा बदली तो बढ़ सकता है खतरा। अंतरिक्ष से आ रहे एक अवांछित अतिथि ने धरती की साँसें अटका दी हैं। ये एक सामान से बेहद बड़े आकार का एस्टेरॉयड है, जो तेज़ी से पृथ्वी की तरफ़ बढ़ रहा है। इसका आकार किसी 60 मंजिला बिल्डिंग जितना बड़ा है। 15 सितंबर को यह धरती के बेहद करीब से गुजरेगा। इसकी दिशा में थोड़ा भी परिवर्तन हुआ तो पृथ्वी खतरे में पड़ सकती है। नासा की चेतावनी के बाद दुनिया भर की स्पेस एजेंसियाँ इसकी निगरानी में जुटी हैं। इस एस्टेरॉयड को 2024 ऑन नाम दिया गया है। नासा के near earth object observation programme की तरफ़ से जारी चेतावनी के बाद दुनिया भर की अंतरिक्ष अनुसंधान एजेंसियाँ सतर्क हो गई हैं। बीएचयू की खगोल विज्ञानी भी पृथ्वी की मौजूदा स्थिति और इस खगोलीय पिंड के आकार, प्रकार और रफ्तार के अध्ययन में जुटे हैं। बनारस के युवा खगोल विज्ञानी वेदांत पांडे ने बताया कि यह पिंड वैसे तो पृथ्वी से लगभग 6.2 लाख मील की दूरी से गुजरेगा, जो कि धरती से चंद्रमा के बीच की दूरी का दोगुना है, मगर मार्ग में थोड़ा भी परिवर्तन बेहद खतरनाक हो सकता है। बीएचयू के खगोल वैज्ञानिक डॉक्टर कुंवर अलकेंद्र प्रताप सिंह ने बताया है कि अब तक के अध्ययनों में पाया गया है कि इस पिंड की रफ्तार पच्चीस हज़ार मील प्रति घंटा है। इसका आकार 60 मंजिला भवन यानी 700 फुट या फुटबॉल के दो मैदानों के बराबर है। माना जा रहा है कि यह पिंड सॉलिड और गैस के स्वरूप में है। खगोल वैज्ञानिकों ने बताया है कि 15 सितंबर को भारतीय समय के अनुसार दोपहर तीन बजकर उनचास मिनट पर यह एस्टेरॉयड धरती के सबसे करीब होगा। दुनिया के उन हिस्सों से इसे स्पष्ट देखा जा सकेगा जहां रात होगी। इसके अलावा उसी रात भारत और आसपास के देशों से भी इसे बड़ी दूरबीन से देखना संभव हो सकेगा। पिछले कुछ हफ्तों से अमेरिकी स्पेस एजेंसी नासा 2024 ऑन पर हर सेकंड नज़र बनाए रखे हैं। इस पिंड की रफ्तार, आकार और रास्ते को मॉनिटर किया जा रहा है। इसके रास्ते या एंगल में जरा भी बदलाव होने पर नासा आगाह करेगा और इसका मार्ग बदलने के लिए भी जतन किए जा सकते हैं। हालांकि अब तक यह खगोलीय पिंड अपने रास्ते पर ही है। करीब आया तो करेगा नुकसान। तो वैज्ञानिक इस पिंड के धरती के ज़्यादा करीब आने पर होने वाले नुकसान का भी आकलन कर रहे हैं। हजारों साल पहले ऐसे ही एक एस्टेरॉयड के कारण पृथ्वी से डायनासोर विलुप्त हो गए थे और पर्यावरण में भी काफ़ी परिवर्तन हुआ था। वैज्ञानिकों का कहना है कि अगर दोबारा ऐसा हुआ तो नुकसान का आकलन करना संभव नहीं होगा। वेदांत पांडे ने बताया कि वैसे तो हर दिन छोटे आकार के हजारों खगोलीय पिंड पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र में प्रवेश करते हैं, मगर उनतीस चौबीस ऑन का आकार ही सबसे बड़ी चिंता का विषय है। तो ये बड़ी खबर आ रही है, ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही है।